पुलिस वालों की हत्या का आरोपी गैंगस्टर vikas dubey ujjain से गिरफ्तार। vikas dubey के साथ उसके दो साथी बिट्टू और सुरेश भी ujjain से गिरफ्तार। ujjain में vikas dubey की मदद के शक में लखनऊ के दो वकील हिरासत में लिए गए। यूपी पुलिस ने vikas dubey के दो और साथियों प्रभात मिश्रा और बउवन शुक्ला को मुठभेड़ में मार गिराया। kanpur kand में गिरफ्तार पूर्व थाना प्रभारी विनय तिवारी समेत सात लोग रिमांड पर भेजे गए। इंडिया ग्लोबल वीक में पीएम मोदी ने भारत को टैलेंट का पावर हाउस बताया। सुशांत खुदकुशी केस में फिल्म निर्माता शेखर कपूर ने ईमेल से अपना बयान दर्ज कराया। शेखर कपूर ने अपने बयान में फिल्म पानी के बंद होने के बाद सुशांत के डिप्रेशन में जाने का दावा किया। बांदीपुरा में आतंकियों ने बीजेपी नेता वसीम बारी समेत तीन लोगों की हत्या की। बांदीपोरा में बीजेपी नेता वसीम बारी की सुरक्षा में तैनात सभी सुरक्षा कर्मियों को नौकरी से निकाला गया। वाराणसी में लॉकडाउन में लोगों की मदद करने वाले संगठनों से पीएम मोदी ने बात की। बांदीपोरा में बीजेपी नेता वसीम बारी की हत्या में लश्कर आतंकी आबिद हकानी का हाथ सामने आया। कोरोना पर मंत्री समूह की अठारहवीं बैठक हुई। देश में चौबीस घंटे में करीब पच्चीस हजार कोरोना के नए मरीज सामने आए। चीन में तनाव के बीच रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जम्मू कश्मीर में छह पुलों का उद्घाटन करने पहुंचे। कुलभूषण जाधव की पाकिस्तान से वापसी के सभी विकल्पों पर भारत विचार करेगा। जम्मू कश्मीर के बडगाम में एक भालू ने एक आदमी पर हमला बोल दिया। मुंबई में जाने माने एक्टर जगदीप का इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया।